हलो दोस्तो खेंपोर रिपेर यूटूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो लगवक्त साथ दिन पहले हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको एक डेक्पोरेशन जहालर बनाकर दिखाई थी सिंगल स्टेप वाली और उसमें एक प्रॉब्लम थी दोस्तों कि वो जहालर जो थी ब्लिंकिंग नहीं कर रही थी यानि कि जग्मक नहीं हो रही थी तो आज इस वीडियो में हम उस जहालर के निये एक कंट्रोलर बनाएंगे जिससे के आप सिंगल स्टेप की जहालर को भी जग्मक कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो को जरूर देखें तो चलिए दोस्तों आज कुछ नया सीख लेते हैं दोस्तो आप देख सकते हैं ये मेरे पास में एक decoration जालर है और इसको मैंने 7 दिन पहले बनाया है और इस जालर में problem ये है कि ये जालर जो है वो बिल्कुल simple जलती है मैं आपको पहले तो इसको दिखा देता हूँ कि ये किस तरह से जल रही है ठीक है उसके बाद मैं आपको बत सकते हैं color इसमें जल रहा है लेकिन दोस्तो ये simple जल रही है blinking बिल्कुल भी नहीं हो रही है आज दोस्तो हम इस जालर को blinking करेंगे यानि के जलने बुझने वाली करेंगे और इसको करना बिल्कुल आसान है आज जो मैं बना रहा हूं वो बना रहा हूं single step की जालर के लिए आ इस वीडियो का लिंक मैं description box में दे दूँगा आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं कि इस जालर को कैसे बनाया है कैसे इसके connection किये हैं अब दोस्तो हम बात करेंगे कि इसका जो हम controller बनाएंगे उसमें हमें किन-किन चीजों की जरूरत पड़ेगी तो यहाँ पर सबसे पहले मैं एक 909 का यूज़ करूँगा और मैं आपको दिखा देता हूँ देखिए यह 909 है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस तरफ जो wire है हमारे यह AC volt के wire है और इस तरफ ही हमारे जो output के wire हैं वो हैं और इसके साथ यहाँ पर हम एक relay यूज़ करेंगे यह 18 volt का relay है इस पर आप लगभग 500 watt तक का load डाल सकते हो इसके साथ ही यहाँ पर एक circuit है और दोस्तों यह भी सबसे छोटा वाला mini circuit है अब दोस्तों यह तीन आइटम जो हैं आप देख लीजिए यह तीनों आइटम आपको electronic shop पर मिल जाएंगे जहां आपको invator और stabilizer का सामान मिलता है आपका auto cut stabilizer जो होता है छोटा वाला 100 watt से लेकर लगभग 1 kilowatt तक का तो उसमें यह तीनों component लगते हैं अब दोस्तों हम इससे ही controller बनाएंगे कैसे बनाएंगे चलिए वो भी हम देख लेते हैं सबसे पहले तो हम इन पर एक man lead लगाएंगे दोस्तों यहाँ पर हमने यह man lead ले ले ली ह और man lead के connection आपको कैसे करना है पहले यह आप समझ लीजिए एक wire आपको यहाँ पर लगाना है इसकी man lead के wire पर ठीक है जो यह हमारा 909 है यहाँ पर इसकी man lead की wire पर लगाना है और इस पर आपको यहाँ पर tape लगा देना है ठीक है tape हमने लगा दिया है इसके बाद दोस्तों अ एक wire हमें और भी अलग से लगाना है यह wire इसको हम यहाँ लगा देते हैं और अब इस पर भी हमें tape यहाँ पर लगा देना है दोस्तों आप connection अच्छी तरह से समझ लीजे नहीं तो problem होगी connection करने में ठीक है हमने दोनों wire आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लगा दी है एक के इलिट को भी अड़ा देते हैं आप connection करते हैं हम इस तरफ के यहाँ पर जो यह हमारे output की वायर है ACV की यहाँ पर आपको मिलेंगे 18V ठीक है हम बीच वाली वायर छोड़ देंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बीच की वायर है वो हमने छोड़ दिये और जो साइडों की वायर हैं दोनों उसको ही हम लगाएंगे देखे दोस्तों यहाँ पर हमने circuit के connection करे हैं किस तरह से करे हैं देखे यह जो दो वायर है बिलू कलर की यह हमारे इस transformer की वायर है जो के 909 है ठीक है यहाँ पर एक वायर हमने यहाँ पर इस पर लगाई है negative पर जो के दोनों डायोड यहाँ पर connect है ठीक है तो यहाँ पर लगा दी है एक वायर हमें यहाँ लगाना है transformer की power की और दूसरी वायर यहाँ लगाना है अब दोस्तों इसके साथ ही दो connection हमने और करे हैं जो के हैं हमारे इसके relay के connection कैसे करना है एक connection आपको यहाँ पर करना है ठीक है आप देख सकते हैं, जो यह अपना capacitor है, 63V का इसके यहाँ पर पिलस वाले leg पर, यह connection यहाँ करना है, दूसरा connection आपको यहाँ पर करना है, यहाँ पर जो आप देख सकते हैं, यहाँ पर यह transistor लगा है, 547 लगा है इसकी यहाँ पर, ठीक है, इस leg पर, अगर आपको connection समझने में कोई दिक्कत हो तो आप वीडियो को बैक करके फिर से देख लें ठीक है दोस्तो तो इस तरह से ये दोनों connection हमने इसके circuit के कर दी है connection हमारे complete हो गए हैं तो इन दो wire को आपको कहाँ पर लगाना है इन दो wire को आपको यहाँ पर relay पर लगाना है एक wire आपको इधर लगाना है और दोस्तो ये wire आप इधर की उधर कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है ये आप किदरी भी लगाना है काम सेम ही करेगी ठीक है तो एक wire आपको यहाँ लगाना है मैंने लगा दी है अभी एक wire हम इधर भी लगा देते हैं अब दोस्तो हमारे connection यहां तक complete हो गए हैं लेकिन दोस्तो यहां पर हमने थोड़ा सा connection गरबल कर दिया है वो connection यह किया है कि इस wire को यहां पर आपको joined नहीं करना है ठीक है तो मैं इसको यहां पर फिलाल tape छुटा लेता हूं और यहां पर आपको एक 5-pin socket का use करना है ठीक है आप कोई साभी एक 5-pin socket ले लें देख सकते हैं आप और इसमें यहां पर एक wire आपको यह लगाना है जो कि आपने यहां पर joint की थी इसको आपको यहाँ पर socket में लगा देना है किसी भी चाहें आप इस pin में लगाएं कोई सी भी pin में लगाएं एक pin में आप इसको लगा दें ठीक है तो मैं यहाँ पर wire को लगा देता हूँ अब दोस्तो हमारे पास wire बचती है एक यह 909 की transformer की और दूसरी wire यह main lead की ठीक है इस wire को दोस्तो आपको यहाँ पर इस वाले leg पर लगाना है आप देख सकते हैं यह दो leg नीचे है यह उपर की तरफ है ठीक है wire को हमने लगा दिया है अब दोस्तो हमारे पास बचती है यह दो wire एक wire आपको कहा लगाना है यहाँ पर लगाना है उपर वाले leg पर लगाना है जो उपर वाली pin है ठीक है क्योंकर यहाँ पर दो पिने हैं तो यह समझ लीजी आप कि यह जो है हमारी उपर वाली pin उस पर ही लगाना है क्योंकि यह relay के connection जो हैं वो कुछ इस तरह से होते हैं कि जब हम इसको power देते हैं तो यहाँ पर इसकी जो direct supply होती है वो उपर वाली पिन पर होती है और जब हम इसको cut करते हैं तो इसकी supply नीचे वाली पिन पर आ जाती है यह मैं आपको किसी और वीडियो में कि हमारे पास दो wire और बच गई हैं दोनों में से कोई एक wire आप यहाँ पर लगा दें कोई सी भी लगा दें तो आपने देखा कुछ इस तरह से हमने इसको wire को लगा दिया है अब हमारे पास एक wire बचा है और इधर एक wire यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह 909 task farmer का है इस wire को आपको यहाँ पर joint कर देना है आपस में कुछ इस तरह से ठीक है अब यहाँ पर joint कर दिया है इसे इस पर हम लगाएंगे tape और दोस्तों यह जो हमारी light की man lead है इसको हम अभी socket में लगाएंगे और जो यह power supply इसकी है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह वाली इसको हम light में अच्छ नहीं करना है पहले आप इस तरह से connection करें फिर इसे किसी box वगेरा में रख लें यहाँ पर इसके board tight हो जाते हैं आप देख सकते हैं इसमें भी hole है यहाँ पर भी hole दिया हुआ है और इसमें भी है ठीक है इसको अच्छी तरह से पहले tight कर लें और अगर इसको आप कि इसको चेक करें ऐसे करेंगे तो आपको शौक वगेरा लग सकता है क्यूंकि इसमें circuit में तो AC volt नहीं आएंगे लेकिन यहाँ पर जो relay के connection है इसमें यहाँ पर AC volt आएंगे यहाँ पर भी आपको दोनों LED पर AC volt मिलेंगे तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है तो दोस् भी नहीं लगाना है इसको अच्छी तरह से आपको fit करना है उसके बाद ही check करना है दोस्तों मैंने board में इसको लगा लिया है ठीक है अब आप देख सकते हैं हमारे जो bulb हैं वो सारे एक सार जल रहे हैं यानि के bulb जो हैं वो तेज मद्धे नहीं हो रहे हैं अब मैं एक aligner की म blinking करने लगेगा ठीक है इससे आप अपने जो bulb हैं उसको control कर सकते हैं कम या ज़्यादा कर सकते हैं ठीक है इस तरह से blinking कर रहा है काफी ज़्यादा अच्छे यह लग रहे हैं देखिए दोस्तों ठीक है तो कुछ इस तरह से यह आप देख सकते हैं कि यह बल्ब जो हैं वो ज तो यह कम हो जाएगा आप जैसे चाहें वैसे सेट कर सकते हैं इसको बनाना बिल्कुल एजी है कनेक्शन मैंने आपको अच्छी तरह से समझा दिये हैं दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लागा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो पसंद आया तो वीडियो को शेयर जरूर करें दोस्तों मिलते हैं नेक्स वीडियो तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद